हेलो गाइस, स्वागत है prem ka rasoi and tips and vlogs में। तो गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं बेल फ्रूट का समर जूस। ये इतने हेल्दी और टेस्टी होते हैं कि आप एक बार बनाएँगे तो बार-बार इस तरह से मन करेगा बनाने को। जैसे मार्केट में बन के तैयार होता है, सेम उसी तरह से हम बना के तैयार करेंगे। बेल फ्रूट जूस बनाना बहुत आसान है, बहुत कम सामग्री में बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन जिन लोगों ने हमारे चैनल पहली बार देख रहे हैं तो लाइक करके वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये देखिए हमने बेल लिया है, किसी किसी को पता नहीं चलता है कि बेल क्या होता है। ये हम बढ़िया से आप लोगों का दिखा देते हैं। ऊपर से थोड़ा ये सख्त होता है। गर्मी के मौसम में कहीं भी मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है। तो चलिए इसको हम सबसे पहले तोड़ लेते हैं। ये देखिए हमने तोड़ लिए हैं। अंदर के जो पार्ट होता है वो पीला रहता है इस तरह से। ये देखिए इसको हम आधा पार्ट को जूस बनाएँगे, आधा पार्ट रख देंगे। आपके पास जितने परिवार है उस हिसाब से बना सकते हैं। जैसे आपके चार परिवार हैं तो इसमें आधा पार्ट को इस्तेमाल कर सकते हैं। जो इसका साइड के पार्ट है वो चाकू से इस तरह से निकाल लेंगे। चाकू से या चम्मच से बहुत आसानी से निकल जाता है। तो ये देखिए चाकू और चम्मच दोनों तरीका आप लोग का निकाल के दिखा रहे हैं, बहुत आसानी से निकल जाता है। बेल फ्रूट आप चाहे तो ऐसे भी निकाल के इसको चाकू के मदद से खा सकते हैं। ये कैसे भी खाइए आप, बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये देखिए एक पार्ट को हमने निकाल लिए है, बाकी का जो पार्ट है इसी तरह से निकाल लेंगे। इसी तरह से सारे पल्प को निकाल लिए हैं। एक अब जूसर जार लेंगे, उसी में इस तरह से डाल लेंगे। ये हमने साइड जो पार्ट होता है उसी को बनाए हैं। आप चाहे तो बीच वाले पार्ट को भी इस तरह से बना सकते हैं। सेम इसी तरह से सामग्री डालना होता है, लेकिन वो हाथ से मसाला होता है क्योंकि उसमें बीज रहता है तो ग्राइंड करने से हल्का सा कड़वा हो जाता है। तो ये देखिए हमने ग्राइंड एक बार कर लिए हैं। अब इसको चटपटी बनाने के लिए कुछ सामग्री डालेंगे, उसके बाद दोबारा ग्राइंड करेंगे। जैसे आप एक गिलास जूस बनाएँगे तो उसमें चार छोटा चम्मच शुगर डालना है। आप जितना ऐसे मीठा खाना पसंद करते हो इस हिसाब से डाल सकते हैं। तो एक हमने नींबू काट के डाले हैं, थोड़ा सा इसमें हम पुदीना डाले हैं। इस सारे डाल के दोबारा हम ग्राइंड करेंगे। बेल के जूस में पुदीना नींबू डालने से फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है।
जूस दोबारा हम ग्राइंड कर लिए हैं। लगभग दो मिनट ग्राइंड करना है, ज़्यादा देर ग्राइंड नहीं करना है। तो ये देखिए इस तरह से गाढ़ा होना चाहिए। अब हम दूसरा बाउल लेंगे, एक बड़ा सा छन्नी लेंगे। बाउल के ऊपर हम इस तरह से छन्नी को रख देंगे। जितना जूस है आराम आराम से इस तरह से गिराते हुए छन्नी में बढ़िया से छान लेंगे। चम्मच के मदद से इस तरह से ये देखिए कितना आराम से निकल रहा है। इस तरह से हिलाते हुए चम्मच को बढ़िया से सारे जूस को निकाल लेना है। छानने से जो बेल का हल्का हल्का बाल रहता है वो छन्नी में इस तरह से निकल जाता है, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। तो देखिए हमने सारे जूस को छान लिए हैं, ये इतना बाल निकला है तो इसको हम साइड में रख देंगे। तो ये देखिए हमने एक गिलास पानी डाला है तो दो गिलास हमारा जूस बन के तैयार हो गया है। तो इसी हिसाब से आप लोग को भी बना लेना है। ये देखिए हमारा कितना बढ़िया जूस बन के तैयार हो गया है। यह जूस इतना फ़ायदेमंद होते हैं कि ये कोई बीमारी आने नहीं देता है। ये हम हफ्ते में डेली बनाते हैं, तो आप लोग भी इसी तरह से ज़रूर बनाइएगा। लीजिए एकदम हेल्दी और टेस्टी बेल जूस बन के तैयार हो गया है। आशा करती हूँ कि ये रेसिपी आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो अपने दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलें। जिन लोगों ने हमारे चैनल पहली बार देख रहे हैं तो ऐसी हेल्दी और टेस्टी जूस देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं अगला वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।